हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड। एपिसोड 122 अनटाइटल्ड चैप्टर अब तक। इस कहानी में हमने अब तक देखा कि इसलिए उनको उसके बारे में ज़्यादा चिंता रहती थी। वो जानते थे शिव सब कुछ संभाल लेगा, पर कुछ ऐसा था जिससे उनके मन में हमेशा शिव को खोने का डर रहता था। इसलिए तो उन्होंने सात साल पहले शिव को खुद से अलग कर अपने परिवार से अलग इंडिया भेज दिया था, क्योंकि वो अच्छे से जानते थे शिव का जन्म किस लिए हुआ है, उसके जीवन का मूल उद्देश्य क्या है। शिव का इंडिया जाना, अपने फैमिली से दूर रहना, ये एक उसके लक्ष्य की तरफ का कदम था। सब ऐसे ही अपने अपने सोच में अपना नाश्ता फिनिश करके ऑफिस चले जाते हैं। कबीर जी, ऋषभ जी और शिव ऑफिस से ही मेहरा विला आने वाले थे और बाकी सब साथ में जाने वाले थे। रोहन, वेदांत और विकी नाश्ता करने के बाद अभी अभी बने हुए उनके कुछ न्यू फ्रेंड्स से मिलने चले जाते हैं। खुशी अपने कमरे में चली जाती है। दादी, नेहा जी और सुनीता जी वही हाल में बैठकर बातें करने लगते हैं। दादाजी नाश्ता करने के बाद अपने स्टडी रूम में जा चुके थे। अब आगे राजस्थान में प्रताप हवेली के पीछे बने हुए एक बेहद ही सुंदर भगवान शिव के मंदिर के नीचे एक तहखाना था, जिसमें आज सुबह से किसी के चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी। शायद वहाँ कोई था जिसे सालों से बंद कर रखा था, अब वो बाहर आने की कोशिश कर रहा था, पर उसकी वो चीखने की आवाज़ें बाहर निकलने के लिए उसके द्वारा की गई हर एक कोशिश असफल हो रही थी। उसकी आवाज़ उस तहखाने की चार दीवारों में ही दबकर कहीं गुम हो जा रही थी, पता ही नहीं चल रहा था। ऊपर से उसे उसको इस पवित्र महादेव शिव के मंदिर के नीचे बंद किया गया था, जिससे वो चाहकर भी बाहर निकल नहीं सकता था और नहीं बाहर से किसी को भी उसके वहां होने के बारे में पता चल सकता था, बस उस इंसान को छोड़कर जिसने उसको वहां पर कैद किया था। वही ब्लैक आइलैंड पर काले तालाब के पास वाली खतरनाक गुफा के अंदर इस वक्त एक बड़े से यज्ञ की तैयारी की जा रही थी। वो यज्ञ प्रारंभ तो हो रहा था, पर वो यज्ञ कब तक चलेगा और उसका फल कब मिलेगा इस बारे में कुछ भी कहा नहीं जा सकता था। शकीरा उस वक्त अपने उपस्थिति में उस यज्ञ की तैयारी करवा रहा था। उसने जिन दो शैतानों को अपने शक्तिपास में बांधा था वो भी अब उसकी हेल्प कर रहे थे। उनको उससे डर भी लग रहा था, क्योंकि उनको उस शक्तिपास में बस कुछ ही पल रहने से ही कहीं एक हजार गुना वेदना हुई थी। वही दूसरी तरफ मुंबई सिटी हॉस्पिटल में अभिमन्यु प्रताप सिंह की बॉडी अच्छे से रिस्पॉन्ड कर रही थी, जिसके चलते उसे कभी भी होश आ सकता था। उसकी माँ जो अभी अभी हिमालय से वहां पर पहुंची थी, वो अपने साथ हिमालय से पवित्र जल लेकर आई थी, जो कि उनके दस साल की तपस्या का फल था जो उनने अपने बेटे के लिए किया था। उन्हें कैसे भी करके अपने बेटे को जल्द से जल्द ठीक करना था, क्योंकि वो अच्छे से जानती जिसलिए उनके बेटे का जन्म हुआ है, वो समय निकट आ रहा है। सुमित्रा जी अभिमन्यु की माँ और ठाकुर रघुवेंद्र प्रताप सिंह ठाकुर की धर्मपत्नी अपने साथ लाए हुआ उस पवित्र जल को कुछ बूंदे अभिमन्यु को पिला देती है। फिर उसके आंखों पर उस जल को हल्का सा छिड़क कर उसके माथे पर किस करके उसे जल से होश आने का कहकर उसके रूम से बाहर आकर अपने पति के पास चली जाती है, जो कि उस रूम के बाहर ही उनका वेट कर रहे थे। वही शिव पिछले कुछ दिनों से अपनी कंपनी नहीं जा रहा था, वो घर से ही इम्पोर्टेंट काम जो भी हो वो पूरा कर रहा था। आज जब वो कंपनी पहुंच गया था, उसके केबिन में उसके टेबल पर फाइलों को ढेर लगा था।
जिसे देखकर एक बार के लिए उसका एक बार के लिए तो सर ही चकरा गया। वो अपनी केबिन में एंटर करके अपने चेयर पर बैठकर उन फाइलों की तरफ़ देखकर एक गहरी सांस लेता है और अपने असिस्टेंट राघव को कॉल करके एक काफ़ी मंगवा देता है। शिव उन फाइलों का अपने सामने लगा ढेर देखकर खुद से ही कहता है, अगर अभी इनको देखने बैठ गया तो मैं पक्का लंच तक अपने जन के पास नहीं पहुँच पाऊँगा, पर इन सब फाइलों को देखना भी ज़रूरी है। अगर आज नहीं किया तो काम फिर से बढ़ जाएगा और फिर शादी भी तो है तो काम को लोड ज़्यादा हो जाएगा। वो ये सोच ही रहा था तभी वो अपने मन में ही कहता है, काश मेरी जान की तरह मेरे पास भी शक्तियाँ होती, जो मेरे कहने पर ही सारा काम कर देती। जैसे अभी ये मेरे सामने के ढेर सारे फाइलों को ढेर को मेरे कहने पर से ही काम हो जाता। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव इतना कहकर उन फाइलों को एक नज़र देखता है और अपना हाथ आगे बढ़ाकर एक फ़ाइल लेके उसे पढ़ने लगता है और खुद से ही कहता है, शिव फालतू के सपने देखना बंद कर। और अब ये शक्तियों के बारे में भूल जाओ और अपना काम खत्म कर, फिर जल्दी से जान के पास भी तो जाना है। इतना कहकर वो फाइलों को देखने लगता है। ऐसे ही उसकी एक फ़ाइल देखते हुए पूरे बीस मिनट बीत जाते हैं। तो वो खुद से ही कहता है, शिव जल्द से जल्द अपने काम की स्पीड बढ़ा, इतना धीरे करोगे तो कैसे होगा? चलो शिव, अब तुम्हारे सामने का ये सारा फाइलों का ढेर जल्द से जल्द खत्म होना चाहिए। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव ने बस इतना ही कहा था कि उसको एक फ़ाइल कंप्लीट करने में 20 मिनट लगे थे, पर उसने बाकी सारी उसके डेस्क पर जो फ़ाइल थी जो कि उसके पूरे डेस्क को कवर कर रही थी, उनको वो सिर्फ़ 30 मिनट में ही ख़त्म करता है और साथ में उसकी फ़ाइल कंप्लीट करने की स्पीड कहीं ज़्यादा थी। शिव ने अब तक सारी फाइलों में जो कुछ भी काम था, जहाँ साइन करनी थी, कुछ करेक्शन या कुछ सब कुछ कर दिया था। वो जब अपना हाथ अगली फ़ाइल लेने को बढ़ता है तो उसके हाथ में कुछ भी नहीं लगता तो वो अपनी आँखें उठाकर अपने डेस्क की तरफ़ देखता है तो उसे अपना पूरा डेस्क खाली लगता है तो वो कंफ्यूजन में अपने आसपास देखता है तो उसको सारी फ़ाइल उसके चेयर के पास दिखती है, जहाँ पर उसने कंप्लीट हो चुकी फ़ाइल रखी थी। अपने डेस्क पर का फाइलों का ढेर अब नीचे देखकर उसके चेहरे के एक्सप्रेशन अजीब हो जाते हैं। वो फिर अपने घड़ी में टाइम देखता है तो अभी बस तीस मिनट ही हुए हैं। ये देखकर वो अपने सर को अपने दोनों हाथों से पकड़ता है। उसको कुछ समझ ही नहीं आ रहा थे उसने इतनी जल्द इतनी सारी फ़ाइल कंप्लीट कैसे कर दी। वो एक बार फिर कंफर्म करने को उन फाइलों को चेक करता है तो वो सब उसे कंप्लीट देखती हैं। लास्ट में उसके सिग्नेचर थे और जिसमें कुछ मिस्टेक थी वो फ़ाइल साइड में थी और उसने भी उसमें क्या गलत है सब फ़र्स्ट पेज पर लिखा गया था। ये सब देखकर शिव अपना सर पकड़कर अपने चेयर पर बैठ जाता है। ये सब कैसे हुई यही वो समझने की कोशिश कर रहा था। तभी उसकी डोर नोक होता है तो वो अपने होश में आके बाहर जो भी था उसे अंदर आने को कहता है, कम इन। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसके कहते ही उसके केबिन का डोर ओपन करके राघव एक हाथ में उसकी काफ़ी और दूसरे हाथ में कुछ फ़ाइल लेके आता है, जिस शिव के सिग्नेचर चाहिए थे। राघव अंदर आकर जब शिव की तरफ़ देखता है, जो कि अभी अपने लैपटॉप और कुछ काम कर रहा था। शिव ने जब किसी राघव को अंदर आने की परमिशन दी थी तभी वो अपने होश में आके फिर से अपने कोडोरे के साथ अपना लैपटॉप लिए उसमें कुछ करने लगता है। साथ में उसके मन में भी अभी जो हुआ उसके बारे में ही चल रहा था।
कोष्टक डॉट साथ में उसके डेस्क पर जो फाइलों का ढेर था अब वो वहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा था, बल्कि वो शिव के चेयर के साइड में था। उसका तो बस एक ही मतलब था कि शिव ने सारी फ़ाइल कंप्लीट कर ली है, पर इतनी जल्दी ये सोचकर ही राघव का सिर चकरा जाता है। वो अपनी सोच में ही शिव के डेस्क के आगे खड़ा हो जाता है। शिव जो किसी को कुछ न कहता देख, वो अपनी नज़र ऊपर करके देखता है तो उसे राघव शोक में खड़ा हुआ दिखाई देता है, जिसके एक हाथ में कॉफ़ी और दूसरे हाथ में फ़ाइल थी। शिव उसके चेहरे के एक्सप्रेशन देखकर अच्छे से समझ गया था कि वो क्या सोच रहा है। शिव कुछ देर उसको देखने के बाद उससे कहता है, राघव अब तुम्हारा सोचना हो गया हो तो मुझे मेरी कॉफ़ी मिल सकती है क्या? और साथ में ये सारी फ़ाइल ये से ले जाओ, कुछ फ़ाइल जो साइड में रखी है उन्हें कुछ मिस्टेक है, उनको कंप्लीट करने को कहो। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव की बात सुनकर उसका असिस्टेंट राघव अपनी होश में आता है और जल्द से शिव की काफ़ी उसको देते हुए अपने साथ लाई हुई फ़ाइल उसके टेबल पर रख देता है और उससे कहता है, बॉस इसमें आपकी साइन चाहिए। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव अपनी कॉफ़ी का एक गुट पीता है और एक नज़र राघव देखता है जो अभी भी उसने कंप्लीट की हुई फाइलों को ही देख रहा था। वो उसे एक नज़र देखकर उसने रखी हुई फाइलों को देखता है जिसमें उसके साइन चाहिए थे। अपने डेस्क पर रखी फ़ाइल को देखकर उसके दिमाग कुछ आता है। वो बस एक बार देखना चाहता था वो जो सोच रहा है वो सच है या नहीं। शिव राघव को अपनी कोल्ड वॉइस में कहता है, आज मेरी कोई मीटिंग है या नहीं? उसकी आवाज़ से राघव अपने सेंस में आता और उससे कहता है, बॉस बस दस बजे आपकी एक मीटिंग है मिस्टर शेखावत के साथ, उसके बाद आपका पूरा शेड्यूल खाली है जैसे आपने कहा था। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर शिव अपना सर बस हल्का सा हिला देता है और राघव को वो फाइल वहां से ले जाने को कहता है। राघव बिना कुछ कहे अपने असिस्टेंट को बुलाकर वो सारी फाइलें जो अभी शिव ने कंप्लीट की थी उसे ले जाने को कहता है। उसके साथ वो भी शिव के केबिन से बाहर चला जाता है। आखिर उसको भी देखना था कि सच में उसने फाइल इतनी जल्दी कैसे कंप्लीट की। राघव के केबिन से जाते ही शिव अपने केबिन के डोर लॉक कर देता है, साथ में सारी विंडो भी। उसके बाद वो अपने सामने रखी हुई फाइलों को एक नज़र देखता है और अपनी आंखें बंद करके कहता है, अगर मैं जो सोच रहा हूँ वो सही है तो अभी मेरे डेस्क पर जो फाइल है उसमें मेरी साइन चाहिए, उन सारी फाइल पर मेरे साइन हो जाए। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर वो अपनी आंखें खोलकर देखता है। उसके आंखें खोलते ही उसको देखता है उसके सामने रखी हुई फाइलों में एक अजीब सी पीली रोशनी पड़ती है और कुछ सेकंड बाद गायब हो जाती है, जिसे देखकर एक बार शिव को अपने आंखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। वो अपनी आंखें मलता है और वो उन फाइल में से एक एक फाइल देखने लगता है जिसमें उसकी साइन हो चुकी थी। ये देखकर उसे सब पता चलता है आखिर मांजरा क्या जिस काम के लिए उसको दो दिन लग जाते वो उसने चुटकियों में कर लिया। इसका मतलब उसके पास भी अपनी जान की तरह शक्तियाँ थी, पर उसे अब तक उसके पास कौन सी शक्तियाँ थी इस बारे में पता नहीं था। पर वो इस बात से ही खुश था कि उसके पास शक्तियाँ हैं जिससे वो अपनी जान की मदद कर सकता था।
आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड, आज का एपिसोड आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। कहानी में आगे क्या होने वाला है जानने के लिए सुनिए कहानी का अगला episode. Continue. Friends, thank you for watching. Episode 123 untitled chapter अब तक, इस कहानी में हमने अब तक देखा कि अगर मैं जो सोच रहा हूँ वो सही है तो अभी मेरे डेस्क पर जो फ़ाइल है, उसमें मेरी साइन चाहिए, उन सारी फ़ाइल पर मेरे साइन हो जाए। उद्धरण चिन्ह डॉट, इतना कहकर वो अपनी आँखें खोलकर देखता है। उसके आँखें खोलते ही उसको देखता है, उसके सामने रखी हुई फाइलों में एक अजीब सी पीली रोशनी पड़ती है और कुछ सेकंड बाद गायब हो जाती है। जिसे देखकर एक बार शिव को अपने आँखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था, वो अपनी आँखें मलता है और वो उन फ़ाइल में से एक एक फ़ाइल देखने लगता है, जिसने उसकी साइन हो चुकी थी। ये देखकर उसे सब पता चलता है, आखिर मांजरा क्या जिस काम के लिए उसको दो दिन लग जाते वो उसने चुटकियों में कर लिया, इसका मतलब उसके पास भी अपनी जान की तरह शक्तियाँ थी। पर उसे अब तक उसके पास कौन सी शक्तियाँ थी इस बारे में पता नहीं था। पर वो इस बात से ही खुश था कि उसके पास शक्तियाँ हैं जिससे वो अपनी जान की मदद कर सकता था। अब आगे, शिव को उसके पास भी शक्तियाँ हैं, इस बात का पता चल चुका था और शिव के अपने शक्तियों को इस्तेमाल करते ही उसके बारे में दूर कहीं हिमालय में अपनी साधना में लीन इंसान को पता चल जाता है, जिससे उनके चेहरे पर एक हल्की सी स्माइल आती है और वो इंसान अपनी आँखें बंद करते ही कहता है तो अब महादेव के अंश को भी अपने शक्तियों के बारे में पता चल गया है। अब तो स्वयं महाकाल के दर्शन करेगा विकराल, जिसके पाप का घड़ा अब बार चुका है, उसे दोबारा जन्म भी अपने अंत के लिए दिया गया है। वो ये बात भूल गया था इस धरती पर जो भी कोई जीवित जीव है, सबका अंत है। सबको अपना कार्यकाल पूरा होने के बाद ये से जाना है। पर विकराल को तो सब पर राज करना था तो इसी की सजा वो पिछले सौ साल से एक दिव्य आत्मा के श्राप के कारण भोग रहा था। अब उसी के हाथों उसका अंत होगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर वो साध्वी इंसान अपनी आँखें खोलकर एक बार आसमान की तरफ़ देखता है और अपने चेहरे पर स्माइल लाकर कहता है, महादेव इस बार उस विकराल को उसकी किए की सजा मिलनी चाहिए। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर वो तेजस्वी साध्वी अपनी जगह से उठकर वहाँ से कुछ ही दूरी पर बनी गुफा के अंदर चला जाता है, जहाँ पर एक बड़े यज्ञ का आयोजन किया जा रहा था। शिव जल्दी जल्दी अपना सारा काम निपटा रहा था। वही कबीर जी और ऋषभ जी ने भी आज की उनकी दोपहर के बाद की सारी मीटिंग पोस्टपोन कर दी थी और अपना काम लंच से पहले ही पूरा किया था। मेहरा विला, श्रेया और सिया जी सर्वेंट की मदद से लंच की तैयारी कर रही थी। आज श्रेया पहली बार अपने हाथों से कुछ बना रही थी और सिया जी उसके पास खड़ी होकर उसको बता रही थी। थोड़ी ही देर में सारा खाना बनकर तैयार हो गया था। अभी सिंघानिया फैमिली को आने में थोड़ा टाइम था तो सिया जी श्रेया को अपने रूम में रेडी होने को कहती है। श्रेया भी अपने कमरे में चली जाती है। कुछ ही समय में मेहरा विला के आगे ढेर सारी कारें एक लाइन में आके खड़ी हो जाती है। उसमें से सिंघानिया फैमिली निकलती है और बाकी के कार में उनके गार्ड्स थे। उनके ही पीछे शिव, उसके डैड और चाचा की कार आती है।
सभी एक साथ ही मेहरा विला में एंटर करते हैं। लिविंग रूम में रणविजय जी और सिया उनका ही इंतजार कर रहे थे। आदित्य आज घर से ही अपनी कंपनी का काम संभाल रहा था। उस पर काम का ज़्यादा लोड आ गया था क्योंकि मेहरा एंड रॉय कंपनी को मर्ज किया गया था, जिससे अब मेहरा इंडस्ट्री का काम भी वो ही हैंडल कर रहा था। सिया जी और रणविजय जी भी उसकी मदद कर रहे थे और काफ़ी हद तक श्रेया भी मदद कर रही थी। आदित्य इस वक्त अपने स्टडी रूम में कुछ इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था। उसके साथ उसका असिस्टेंट भी था और साथ में सिया जी की असिस्टेंट प्रिया भी थी, जो कि उसको मेहरा इंडस्ट्री की पिछले साल के रिकॉर्ड देने आई थी। आदित्य का काम लगभग खत्म ही हो गया था। थोड़ी ही समय बाद सभी डाइनिंग टेबल पर बैठे थे और सबको गर्म गर्म हेल्दी खाना सर्व किया गया था। श्रेया और शिव साथ में ही बैठे थे। आदित्य के पास वाली चेयर पर प्रिया बैठी थी। प्रिया तो उसके पास बैठने से फूली नहीं समा रही थी, पर कोई था जिसे उससे जलन हो रही थी। पर बिना अपने चेहरे पर दिखाए वो चुपचाप अपना लंच कर रहा था। वही विकी और वेदांत तो मजे से अपना लंच एंजॉय कर रहे थे। जब से उनको पता चला था कि ये लंच उनकी होने वाली भाभी ने बनाया है, तो दोनों श्रेया की तारीफ करते नहीं थके थे। वही शिव भी अपनी पास बैठी श्रेया की तरफ प्यार से देखकर अपना लंच कर रहा था। सभी को श्रेया ने बनाया हुआ खाना अच्छा लगता है। दादी तो श्रेया की तारीफ करते नहीं थक रही थी। वही सभी श्रेया के खाने की तारीफ कर रहे थे, जिससे शिव को अपनी पसंद पर काफी गर्व हो रहा था। थोड़ी ही देर में सबका लंच होने के बाद सभी लिविंग रूम में बैठ जाते हैं। श्रेया जो कब से खुशी के एक्सप्रेशन नोटिस कर रही थी और उसने जब प्रिया की हरकतें देखी तो उसको उस पर बेहद गुस्सा आ गया, क्योंकि प्रिया उसके भाई को जिस तरह देख रही थी ये श्रेया को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, क्योंकि उसको पहले से ही प्रिया बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, उसको उससे नेगेटिव वाइब्स आती थी। पर अपने मॉम की वजह से वो उसको कुछ नहीं कहती थी। आदित्य को भी उससे चीड़ हो गई थी, पर वो कुछ के नहीं सकता था अभी सबके बीच। सभी लिविंग रूम में बैठे थे, वही प्रिया भी उन्हीं के साथ बैठी थी। प्रिया ठीक आदित्य के सामने वाले सोफे पर बैठी थी और एक तक उसको अपने तिरछी नजरों से देख रही थी, जिससे आदित्य अनकंफर्टेबल हो रहा था, जिसे श्रेया और खुशी ने आसानी से नोटिस कर लिया था। सभी बड़े वहां पर शादी के बारे में बात कर रहे थे, कैसे सब करना है, तो वहां से सारे छोटे दूसरी तरफ जाके बैठ गए थे। प्रिया भी उन्हीं के साथ थी क्योंकि सिया जी उसे अपनी बेटी के जैसे मानती थी। वही श्रेया, खुशी और आदित्य और शिव एक साइड बैठे थे और दूसरी साइड रोहन, विकी, वेदांत और प्रिया बैठी थी। प्रिया तो बस कैसे न कैसे आदित्य से बात करने का बहाना ढूंढ रही थी। श्रेया जो काफी टाइम से उसको नोटिस कर रही थी, उसको अब जब ये देखा नहीं गया तो वो किसी के भी नज़र में आए बिना अपनी उंगली को प्रिया की तरफ पॉइंट करके गोल घुमाती है। उसके ऐसे करने से प्रिया श्रेया की तरफ देखती है। जैसे ही उसकी नज़र श्रेया की नज़रों से मिलती है, वैसी ही प्रिया श्रेया के कंट्रोल में आ जाती है। श्रेया उसे अपने मन ही मन ये से जाने का ऑर्डर देती है। प्रिया वहां से चली जाती है। उसके जाने के बाद आदित्य गहरी सांस लेता है। वो खुद के मन में ही कहता है, इस प्रिया की बची का कुछ तो कारण पड़ेगा।
मैं इसे अब और नहीं झेल सकता। कैसी देखती रहती है, बेशर्म कहीं की। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसके जाते ही खुशी के चेहरे पर भी एक लंबी मुस्कान आती है, जो कि वो जल्द ही किसी के देखने से पहले छुपा लेती है, पर उसको मुस्कराते हुए श्रेया, रोहन और आदित्य ने देख लिया था। श्रेया अच्छे से उसकी मुस्कान का मतलब समझ रही थी, पर रोहन को कुछ समझ ही नहीं आया उसकी बहन ऐसे पागलों की तरह क्यों मुस्करा रही है। वही आदित्य सब समझ गया था, वो अपने मन में ही कहता है, तो मैडम को जलन हो रही थी और अभी कैसे मुस्करा रही है। उद्धरण चिन्ह डॉट। सब प्रिया के वहां होने से अच्छे से बात नहीं कर पा रहे थे। उसके जाने के बाद सभी एक दूसरे के साथ हंसी मजाक करने लगते हैं। वही बाहर सभी बड़ों ने शादी कैसी करनी है उसके बारे में सब डिस्कस कर लिया था। कल शाम को मेहंदी की रस्म होने वाली थी, उसके बाद दूसरे दिन सुबह हल्दी और रात को संगीत और तीसरे दिन फेरे होने वाले थे। जब इस बारे में शिव और श्रेया को पता चला तो दोनों ही बेहद खुश हो गए थे, उनके चेहरे से ही पता चल रहा था। वही सभी फंक्शन दोनों ही फैमिली साथ में मेहरा विला में करने वाले थे। श्रेया की विधि मेहरा विला से ही होने वाली थी। सब डिस्कशन होने के बाद सभी लेडीज शॉपिंग करने के लिए मॉल चली जाती है। शिव और उसके भाई भी उन्हीं के साथ थे। सिंघानिया फैमिली की लेडीज और उनके साथ ही सिया जी और श्रेया सभी सिंघानिया इंडस्ट्री के अंदर में आते मॉल में ही शॉपिंग के लिए आ गए थे। वैसे श्रेया के लिए शादी का जोड़ा और शिव का शादी का ड्रेस सभी वर्ल्ड की नंबर वन डिजाइनर ने बना दिया था। बस अभी वो बाकी के फंक्शन के लिए अपने लिए ड्रेस लेने आई थी। नेहा जी, सिया जी और सुनीता जी उन्हीं के साथ दादी अपने अपने लिए शादी के कपड़े चूज कर रहे थे और दूसरी तरफ खुशी और श्रेया अपने लिए दूसरे सेक्शन में ड्रेस चूज कर रहे थे। उन दोनों के साथ आदित्य और शिव थे। रोहन, विकी और वेदांत तीनों ही जेंट्स सेक्शन में अपने लिए शॉपिंग करने गए थे। शिव और आदित्य वहां पर एक साइड पर बैठे हुए थे और खुशी और श्रेया अपने लिए ड्रेस चूज कर रही थी। पिछले एक घंटे से उन दोनों ने सारी शॉप के कपड़े अपने सामने मंगाए होंगे, पर उन लोगों को अभी भी कुछ भी पसंद नहीं आ रहा था। दोनों ही कंफ्यूजन में अपने सामने रखे कपड़ों के ढेर को देख रहे थे। श्रेया को जब कुछ भी समझ नहीं आ रहा था तो वो शिव की तरफ देखती है, जो कि अपने मोबाइल में कुछ कर रहा था, जिसे देखकर उसका मूड बन जाता है। वो शिव को आवाज देकर अपने पास बुलाती है और अपना पप्पी जैसा फेस बनाकर उसकी तरफ देखकर कहती है, देखिए ना शिव, इतने सारे कपड़े हैं, हम समझ ही नहीं आ रहा कि हम कौन सा ले, सभी एक से बढ़कर एक है, प्लीज आप हमारी हेल्प कर दो ना, हम कौन सा ड्रेस ले जो हम पर अच्छा लगे। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव को उसका क्यूट सा फेस देखकर उस पर बेहद प्यार आ रहा था। वो वहां पर रखे आउटफिट में से पांच आउटफिट साइड में कर देता है और श्रेया की तरफ देखकर कहता है, इसे जाके ट्राई करो। उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया शिव ने चूज किए हुए आउटफिट देखती है तो उसे वो बेहद पसंद आते हैं, तो वो अपने चेहरे पर बड़ी सी स्माइल ले उसके हाथ से सारे आउटफिट लेती है और उससे कहती है, अरे अपने तो बस पाँच मिनट में ही इतने अच्छे ड्रेस चूज किए हैं और मैं पिछले एक घंटे से चूज कर रही थी, मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था।
Thank you. उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर वो चेंजिंग रूम में चेंज करने चली जाती है। शिव उसकी बात पर कुछ नहीं कहता, बस मुस्करा देता है। तभी उसके फ़ोन पर किसी का कॉल आता है और वो कॉल रिसीव करने वहाँ से साइड चला जाता है। खुशी जो दूसरे सेक्शन में अपने लिए ड्रेस देखने गई थी, वो ड्रेस देख ही रही थी तभी उसके पीछे से एक हाथ आता है और वहाँ पर रखे ड्रेसेस में से चार ड्रेस सिलेक्ट करके उसके हाथ में पकड़ा देता है। ये सब इतने जल्दी हुआ कि खुशी को कुछ पता नहीं चला, पर जब वो पीछे मुड़कर देखती है तो उसे आदित्य दिखता है जो कि वहाँ से जा रहा था। उसकी पीठ ही सिर्फ़ उसको दिखाई दे रही थी है। उसके चेहरे पर एक बड़ी सी स्माइल आ जाती है। वो खुशी खुशी वो ड्रेसेस लिए चेंजिंग रूम में ट्राई करने चली जाती है। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड, आज का एपिसोड आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। कहानी में आगे क्या होने वाला है जानने के लिए सुनिए कहानी का अगला episode. Continue. Friends, thank you for watching. Episode 124 romance in changing room. अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि इतना कहकर वो चेंजिंग रूम में चेंज करने चली जाती है। शिव उसकी बात पर कुछ नहीं कहता, बस मुस्करा देता है। तभी उसकी फ़ोन पर किसी का कॉल आता है और वो कॉल रिसीव करने वहाँ से साइड चला जाता है। खुशी जो दूसरे सेक्शन में अपने लिए ड्रेस देखने गई थी, वो ड्रेस देख ही रही थी तभी उसके पीछे से एक हाथ आता है और वहाँ पर रखे ड्रेसेस में से चार ड्रेस सिलेक्ट करके उसके हाथ में पकड़ा देता है। ये सब इतने जल्दी हुआ कि खुशी को कुछ पता नहीं चला, पर जब वो पीछे मुड़कर देखती है तो उसे आदित्य दिखता है जो कि वहाँ से जा रहा था। उसकी पीठ ही सिर्फ़ उसको दिखाई दे रही थी है। उसके चेहरे पर एक बड़ी सी स्माइल आ जाती है। वो खुशी खुशी वो ड्रेसेस लिए चेंजिंग रूम में ट्राई करने चली जाती है। अब आगे श्रेया और खुशी उनके लिए सिलेक्ट किए हुए कपड़े लेकर चेंजिंग रूम में चली जाती है। शिव जो किसी का कॉल आने से साइड में कॉल अटेंड करने गया था, कॉल और कुछ बातें करके वो कॉल रखकर श्रेया जिस चेंजिंग रूम में गई थी उस तरफ़ बढ़ता है। श्रेया ने एक करके सारे ड्रेस चेंज कर लिए थे, सब उस पर काफ़ी जच रहे थे। श्रेया चेंजिंग रूम से बाहर जैसे निकलने ही वाली थी कि कोई उसके चेंजिंग रूम का डोर पर नोक करता है। श्रेया डोर ओपन करती है तो उसे अपने सामने एक सेल्स अटेंडेंस दिखती है, जिसके हाथ में एक बेहद ही खूबसूरत रेड कलर की साड़ी थी, जो कि पूरी नेट की बनी हुई थी और उस पर बारीकियों से कम किया गया था। साड़ी की बॉर्डर पर मोती लगे थे जो कि उस साड़ी को चार चाँद लग रहे थे। श्रेया कंफ्यूजन से उस सेल्स अटेंडेंट को देखती है तो वो सेल्स लेडी श्रेया की तरफ़ बड़ी सी मुस्कान के साथ देखती है और उससे कहती है, मैम ये आपके लिए है, सर ने आपको इसे ट्राई करने को कहा है। उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया उसकी की बात सुनकर उससे कहती है, शिव ने तुमको भेजा है। जिस पर वो अटेंडेंस अपना सर हाँ में हिलाकर कहती है, हाँ मैम सर ने ही मुझे भेजा है, वो ही आ रहे थे पर उनको एक इम्पोर्टेंट कॉल आ गया था। उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया उस सेल्स लेडी की बात सुनकर उसके हाथ से वो साड़ी लेती है और चेंजिंग रूम के अंदर जाके डोर लॉक करके वो रेड कलर की ब्यूटीफुल साड़ी ट्राई करने लगती है, जो कि उसको देखती ही पसंद आई थी।
श्रेया इस वक्त उस साड़ी को पहन ही रही थी कि उसे डोर ओपन करके किसी के आने की आहट सुनाई दी तो वो पीछे पलट कर देखने ही वाली थी कि कौन है, तभी उसे अपनी खुली कमर पर किसी के हाथ महसूस होते हैं, जिससे एक पल के लिए तो वो घबरा ही जाती है, पर फिर उसे जानी पहचाना एहसास होता है, जिसे महसूस कर वो अच्छे से जान गई कि कौन है, इसलिए वो अपने आप को उसके बाहों में दिला छोड़ देती है। कोई और नहीं बल्कि शिव ही श्रेया को पीछे से अपने बाहों में लिए खड़ा था। श्रेया के सामने लगे मिरर पर दोनों ही एक दूसरे को देख रहे थे। इस वक्त श्रेया सिर्फ एक पेटीकोट और ब्लाउज में थी। श्रेया तो इस वक्त शिव के आंखों में ही खो गई थी, उसे इस चीज़ का एहसास ही नहीं था कि वो इस वक्त सिर्फ पेटीकोट और ब्लाउज में है। जब उसको एहसास होता है तो वो वही पास में पड़ा अपना दुपट्टा उठाकर खुद पर ओढ़ लेती है और शिव के दूसरे तरफ चेहरा करके अपनी नजरें झुकाकर खड़ी होती है। उसकी उसकी तरफ देखने की हिम्मत ही नहीं हो रही थी। शिव उसको ऐसा करता देख उसके ठीक सामने जाके खड़ा हो जाता है और एक हाथ से उसका चेहरा ऊपर करके प्यार से उसको कहता है, जान लुक एट my eyes, मेरी तरफ देखो जान। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसके इतना कहते ही श्रेया उसकी आंखों में देखती है, जहां पर उसे उसकी आंखों में खुद के लिए एक अथांग प्यार का सागर नजर आ रहा था, जिसे देखकर वो उसके आंखों में ही कहीं खो गई थी। शिव जब उसको ऐसे अपनी आंखों में खोता देखता है तो उसके चेहरे पर एक छोटी सी स्माइल आ जाती है। वो उसके करीब जाकर उसके कान के पास जाके उसके कान में अपनी गर्म सांस छोड़ते हुए उससे कहता है, जान आपको मुझ पर भरोसा है ना? उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर श्रेया अपना सर हाँ में हिला देती है। उसकी हाँ सुनकर शिव उसके आंखों में देखते हुए कहता है, जान क्या मैं आपको साड़ी पहना दूँ? उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर श्रेया के गाल लाल हो जाते हैं। वो अपनी नजरें झुकाकर अपन सर हाँ में हिला देती है। उसकी सहमति मिलने के बाद शिव आगे बढ़कर उसने जो ओढ़नी ओढ़ी थी उसे निकाल कर साइड में कर देता है और श्रेया का चेहरा ऊपर करके उसे अपने आंखों में देखने को कहता है। दोनों की आंखें एक दूसरे से टकराने के बाद दोनों ही एक दूसरे के आंखों में देखने लगते हैं। शिव श्रेया के आंखों में देखते हुए उसको साड़ी पहनाने लगता है। शिव साड़ी का एक साइड अपने हाथ में लिए श्रेया की कमर में लिपट रहा था। इस बीच शिव के हाथ का टच श्रेया को अंदर तक महसूस हो रहा था, जिससे वो कस के अपनी आंखें बंद कर देती है। शिव उसके पीछे जाके उसके कंधे पर अपने होंठ फिरते हैं, फिर आगे आकर उसके सीने से पल्लू डालकर उसके साड़ी के प्लेट्स बनाने लगता है। साड़ी के प्लेट्स बनाने के बाद उन्हें एक साथ पकड़कर उसके साड़ी के अंदर खोसता है, जिससे शिव के हाथ श्रेया को अंदर तक फिल होते हैं, जिससे श्रेया अंदर से सिहर रही थी। शिव ने श्रेया को प्रॉपर साड़ी पहना दी थी, बिल्कुल एक प्रोफेशनल की तरह। श्रेया उस रेड कलर की साड़ी में बेहद खूबसूरत लग रही थी। वो साड़ी नेट की होने की वजह से श्रेया की बॉडी हल्की सी रिवील हो रही थी। शिव श्रेया को प्रॉपर तरीके से साड़ी पहनाकर उसे ऊपर से नीचे देखता है, उसे सब सही लगता है तो वो उसके पीछे जाकर अपना मुंह उसके कान के पास लेकर उसके कान में अपनी गर्म सांस छोड़ते हुए उससे कहता है, you looking so hot जान।
उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर वो श्रेया को पीछे से अपनी बाहों की गिरफ्त में लेता है। श्रेया अभी भी अपनी आंखें बंद करके खड़ी थी, उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी आंखें खोलने की। आज शिव के इस तरह उसे साड़ी पहनाने से उसे एक अलग सा ही एहसास हो रहा था। उसे लग रहा था ऐसा उसके साथ पहले बार भी हुआ है, शिव ने ऐसे ही उसको साड़ी पहले भी पहनाई हुई है। पर फिर वो खुद ही सोचती है, ऐसा कैसा हो सकता है, शिव ने तो आज पहली बार मुझे साड़ी पहनाई है, मैं भी न कुछ भी सोचती हूँ। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव श्रेया को पीछे से अपनी बाहों में लेके अपने होठों को उसके गर्दन पर फिरा रहा था, जिस श्रेया की पकड़ अपनी साड़ी पर टाइट हो जाती है। शिव उसके गले पर किस करते करते उसके कान तक आता है और उसके कान पर किस करने लगता है। साड़ी में उसके यलोप को अपने मुंह में लेके सक करने लगता है और उस पर बाइट भी कर लेता है, जिससे श्रेया की आह निकल जाती है। शिव श्रेया को अपनी तरफ घुमाकर उसका चेहरा अपने दोनों हाथों में पकड़कर उसके माथे पर किस करता है, फिर उसके आंखों पर, उसके बाद उसके दोनों गालों पर बारी बारी किस करता है और वो उसके होठों की तरफ बढ़ने ही लगता है, पर वो उसके होठों के ठीक एक इंच की दूरी पर रुक जाता है और उसकी तरफ देखने लगता है। श्रेया की आंखें इस वक्त बंद थी, साथ में उसकी धड़कनें तेजी से धड़क रही थी। शिव की गर्म सांस श्रेया अच्छी तरह से अपने होठों पर महसूस कर पा रही थी, पर काफी टाइम तक वो शिव वैसे ही खड़ा देखती है, कुछ भी हरकत करता न देखती है, तो वो अपनी आंखें खोलकर देखती है तो उसकी काली आंखें शिव की गहरी ब्राउन आंखों से जा मिलती है। वो उनमें खो जाती है। शिव श्रेया को खुद की तरफ देखता देखकर आंखों ही आंखों में उससे आगे बढ़ने की परमिशन मांगता है, तो श्रेया खुद आगे बढ़कर अपने होठों को शिव के होठों पर रख देती है। दोनों ही एक दूसरे के होठों को पैशनेटली किस ओर स्मूच कर रहे थे। उनकी किस तीस मिनट तक चली। जब श्रेया को सांस लेने में दिक्कत होने लगी तो शिव उसके होठों को छोड़कर उसके गले पर किस करने लगता है। गले से होते हुए उसके कोलोरबोन पर किस करने लगता है। किस करते हुए वो उसके कोलोरबोन पर स्मूच भी कर रहा था। श्रेया अपनी आंखें बंद करके शिव को महसूस कर रही थी। शिव थोड़ी देर उसके कॉलरबोन को किस करके उसके सामने घुटनों पर बैठ जाता है और उसकी साड़ी से जगती कमर को देखने लगता है, जो उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही थी। वो एक बार श्रेया की तरफ देखता है जो कि अपनी आंखें बंद करके खड़ी थी। शिव अपने एक हाथ से श्रेया के पल्लू को थोड़ा सरका कर अपने दोनों हाथों से उसकी कमर को पकड़े के उसके पेट पर अपने होंठ फिराने लगता है। उसके ऐसे करते ही श्रेया के हाथ जो उसकी साड़ी पकड़े हुए थे वो शिव के बालों पर आते हैं। उसके बॉडी में एक कट सा लगता है। जी ने महसूस कर शिव श्रेया के पेट को अपने होंठ तेजी से फिरा रहा था, साथ में उसके पेट को स्मूच भी कर रहा था। शिव उसके पेट कमर से होते हुए उसकी नाभि तक आता है। शिव श्रेया के नाभि पर अपने होंठ रखकर उसके नाभि पर किस करने लगता है। साथ में शिव उसके पेट पर बाइट भी कर रहा था, जिससे श्रेया की आहें निकल रही थी। शिव का जब थोड़ा सा मन बढ़ जाता है तो वो श्रेया के सामने खड़ा होकर उसके होठों पर अपने होंठ रखकर उसको किस करने लगता है। वक्त के साथ उसकी किस पैशनेट होती जा रही थी। शिव का एक हाथ श्रेया के सर के पीछे था और दूसरा उसके पीठ से लेकर कमर तक सहला रहा था। शिव श्रेया के मुंह में एंटर करके अपनी जिब से उसके मुंह को एक्सप्लोर कर रहा था।
जिसमें श्रेया भी उसको साथ दे रही थी। दोनों अपने किस में इतना खो गए थे कि उन दोनों का इस बात का होश ही नहीं था कि वो दोनों इस वक्त चेंजिंग रूम है। जब शिव के फ़ोन पर किसका फ़ोन आता है, तब वो दोनों एक दूसरे अलग होते हैं। शिव श्रेया की तरफ़ देखता है, जो कि किसकी वजह से अपनी बढ़ती सांस को नॉर्मल कर रही है। उसके होंठ किसकी वजह से सुर्ख लाल हो गए हैं। साथ में श्रेया का पूरा चेहरा किसी कश्मीरी सेब की तरह रेड हो गया था, जिससे वो बेहद ही क्यूट और ब्यूटीफुल लग रही थी, जिससे शिव को उस पर बेहद प्यार आ रहा था। शिव के फ़ोन फिर से बजने लगता है तो वो श्रेया से अपनी नज़रें उठकर फ़ोन पॉकेट से निकलकर कॉल आईडी देखता है। उसके बाद वो श्रेया की तरफ़ देखकर उसके बालों को सहलाते हुए उससे कहता है, जान मैं बाहर हूँ, आप चेंज कर लो, इंपॉर्टेंट कॉल है, रिसीव करना होगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया बस अपना सर हाँ में हिला देती है। तो शिव उसके माथे पर किस करके जाने को होता है कि श्रेया शिव के सामने आती है तो शिव उसकी तरफ़ असमंजस से देखता है। तो श्रेया अपने साड़ी के पल्लू से शिव के होठों पर लगी लिपस्टिक साफ़ करती है और उसके बाल और टाई सही करके उसे जाने को कहती है। उसके ऐसा करने से शिव के चेहरे पर एक प्यारी स्माइल आ जाती है। वो वैसे ही चेंजिंग रूम से बाहर जाकर एक साइड में चला जाता है और कॉल रिसीव करता है। दूसरी साइड से कुछ कहा जाता है, जिसे सुनकर उसके चेहरे पर अभी थोड़ी देर पहले जो स्माइल थी, वो गुस्से में बदल जाती है। शिव इस वक्त गुस्से से कांप रहा था। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड, आज का एपिसोड आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। कहानी में आगे क्या होने वाला है जानने के लिए सुनिए कहानी का अगला episode. Continue. Friends, thank you for watching. Episode 125 untitled chapter. अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि शिव के फ़ोन फिर से बजने लगता है तो वो श्रेया से अपनी नज़रें हटाकर अपना फ़ोन पॉकेट से निकलकर कॉलर आईडी देखता है। उसके बाद वो श्रेया की तरफ़ देखकर उसके बालों को सहलाते हुए उससे कहता है, जान मैं बाहर हूँ, आप चेंज कर लो, इंपॉर्टेंट कॉल है, रिसीव करना होगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया बस अपना सर हाँ में हिला देती है। तो शिव उसके माथे पर किस करके जाने को होता है कि श्रेया शिव के सामने आती है तो शिव उसकी तरफ़ असमंजस से देखता है। तो श्रेया अपने साड़ी के पल्लू से शिव के होठों पर लगी लिपस्टिक साफ़ करती है और उसके बाल और टाई सही करके उसे जाने को कहती है। उसके ऐसा करने से शिव के चेहरे पर एक प्यारी स्माइल आ जाती है। वो वैसे ही चेंजिंग रूम से बाहर जाकर एक साइड में चला जाता है और कॉल रिसीव करता है। दूसरी साइड से कुछ कहा जाता है, जिसे सुनकर उसके चेहरे अभी थोड़ी देर पहले जो स्माइल थी, वो गुस्से में बदल जाती है। शिव इस वक्त गुस्से से कांप रहा था। अब आगे शिव को किसी का कॉल आता है, जिसे उठाने के लिए वो चेंजिंग रूम से निकलकर एक साइड में आ जाता है। कॉल रिसीव करके वो जब सामने वाले इंसान की बातें सुनता है तो उसके चेहरे पर गुस्से की लकीरें साफ दिखाई देने लगती है। शिव गुस्से से कांप रहा था। अपने गुस्से को कंट्रोल करने के लिए वो अपने हाथ की मुट्ठी कस के बंद कर देता है।
जिससे उसकी नसें दिखने लगती है। शिव का गुस्सा जब कंट्रोल से बाहर होने लगता है तो वो अपने हाथ को दीवार पर मारने ही वाला था कि कोई उसका हाथ पकड़ लेता है। जब शिव को महसूस होता है कि किसी ने उसका हाथ पकड़ा है तो वो अपनी लाल हो चुकी आंखों से उस तरफ देखता है। अपने सामने खड़े इंसान को देखते ही वो उस इंसान को अपनी तरफ खिंचकर अपने गले से लगा लेता है, साथ में अपनी आंखें बंद कर देता है। उस इंसान के हक करते ही उसका गुस्सा गायब हो जाता है। वो अपना फोन काट देता है और अपनी पकड़ उस इंसान पर टाइट कर देता है। फ्रेंड्स, आप सब समझ ही गए होंगे कि वो इंसान कौन है। वो इंसान और कोई नहीं बल्कि श्रेया होती है, जो अभी अभी चेंजिंग रूम से बाहर आई थी। अपने हाथ में मौजूद कपड़े जो उसने ट्राई किए थे वो सब वो बाहर खड़ी अटेंडेंस को देती है, जो अभी अभी वहां पर आई थी। वो उन कपड़ों को पैक करने को कहकर शिव की तरफ बढ़ती है। वो जब शिव को गुस्से में खुद को चोट पहुंचाते हुए देखती है तो वो जल्दी से आगे बढ़कर उसका हाथ अपने हाथ में पकड़ती है। शिव की लाल आंखें देखकर एक बार के लिए वो डर जाती है, पर अगले ही पल शिव के उसके गले लगाने से वो नॉर्मल हो जाती है और अपने दोनों हाथ उसकी पीठ पर रखकर उसकी पीठ को सहलाने लगती है, जिससे शिव का गुस्सा कम होने में मदद हो जाती है। वो दोनों वैसे ही एक दूसरे को गले लगाए खड़े थे। उन दोनों की कुछ ही दूरी पर सारा परिवार खड़ा था। सबने शिव को गुस्से से कपता देखा था और जब उन लोगों ने श्रेया को उसके पास जाता देखा तो सब एक पल के लिए डर ही गए थे, क्योंकि सब उसके गुस्से से अच्छे से वाकिफ थे। उनको डर था कि शिव गुस्से से कहीं श्रेया को चोट न पहुंचा दे, पर उनको सबको इस बारे में नहीं पता था। शिव कितने भी गुस्से में क्यों ना हो पर श्रेया को कभी नुकसान नहीं पहुंचा सकता था। नेहा जी अपने बेटे को गुस्से में देखकर घबरा गई थी और श्रेया को उसके पास जाता देख वो उसको रोकने ही वाली थी, पर तब तक श्रेया ने आगे बढ़कर शिव का हाथ पकड़ लिया था, जो कि वो दीवार पर मारने वाला था, जिसे देखकर सब एक पल के लिए डर ही गए थे। पर शिव के अगले एक्शन से सब हैरान और खुश भी हो गए थे। नेहा जी खुद के मन में ही कहती है, श्रेया मेरे बेटे शिव के लिए बिल्कुल सही है, वो उसके गुस्से को भी कंट्रोल कर सकती है। अब मुझे मेरे शिव की कोई चिंता नहीं है, मेरी बहू सब सबल लेगी। उद्धरण चिन्ह डॉट। नेहा जी को श्रेया और शिव की तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी। वो आज बेहद खुश थी। अब उनको शिव की चिंता करने की कोई जरूरत नहीं थी। वो समझ गई थी कि श्रेया से बेहतर शिव के लिए दूसरी कोई जीवन साथी नहीं हो सकती थी। वो बाकी सबको वहां से चलने को कहती है तो सब जाने को होते हैं, पर वहां दो लोग ऐसे थे जिनके दिमाग कुछ और ही चल रहा था। दोनों ही शिव और श्रेया जहां थे उनकी तरफ बढ़ जाते हैं, उनसे थोड़ा दूर खड़े होकर गला साफ करने का नाटक करते हैं, जिससे श्रेया और शिव जो एक दूसरे से गले लगे हुए थे वो अलग होकर उस तरफ देखते जहां से आवाज आई थी। तो उन दोनों को अपने सामने खुशी और रोहन अपने सफेद दांत दिखाते हुए नजर आते हैं।
और उन्हीं से कुछ दूरी पर उनकी फैमिली जिससे श्रेया को अब शर्म आ रही थी, जिससे उसके गाल और कान हल्के से लाल हो गए थे। शिव को कोई फर्क ही नहीं पड़ा था, वो बिना किसी इमोशन के वहां पर खड़ा था। उसके सारे इमोशन सिर्फ श्रेया के सामने ही खुलकर बाहर आते थे। शिव अपने दोनों भाई बहन को घूर रहा था, जिससे दोनों एक पल के लिए डर जाते हैं, पर अगले ही पल खुशी कहती है, भाई आप इसे अपनी आंखें बड़ी करके हम जैसे मासूम बच्चे को डरा नहीं सकते। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात में रोहन भी हमें हाँ मिलता है। शिव उन दोनों को ऊपर से नीचे घूरता है और कहता है, तुम दोनों और मासूम हो तो मासूम की डेफिनेशन ही बदलनी पड़ेगी, क्योंकि मुझे किसी भी एंगल से तुम दोनों तो मासूम नहीं लगते। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर दोनों का ही मुंह बन जाता है। रेहान शिव से कहता है, भाई अगर आपका हो गया हो तो चले, हम कब से आपका वेट कर रहे थे, जल्दी चलो, सारी शॉपिंग हो गई है और मुझे अब जोरों की भूख लगी है। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात पर खुशी धीरे से कहती है, भुक्कड़ कहिन का इसे हर वक्त बस खाना चाहिए। उद्धरण चिन्ह डॉट। रोहन ऐसे खुशी को खुद में बड़बड़ता देखता है तो वो उससे कहता है, खुशी तुम ठीक तो है, आजकल तुम खुद में बड़बड़ती हो और बिना किसी जोक पर अकेली ही मुस्कराती हो, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है, लगता है तुमको डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसने इतना ही कहा था कि वो जब सामने देखता है तो खुशी उसे गुस्से से घूर रही थी जैसे अभी उसको कच्चा चबा जाएगी। खुशी को गुस्से में देखकर रोहन कहता है, भाई मुझे अभी कुछ याद आया, मैं अभी आता हूँ। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर वो वहां से भाग जाता है। शिव अभी भी थोड़ा टेंशन में था। श्रेया को गले लगने से उसका गुस्सा कम हो गया था। शॉपिंग होने के बाद सभी पास के ही होटल में डिनर करते हैं। उसके बाद सब अपने अपने घर चले जाते हैं। शिव को किसी जरूरी काम था इसलिए वो होटल से सीधा उस तरफ चला जाता है। सिंघानिया फैमिली सिंघानिया मेंशन चली जाती है। श्रेया और सिया जी आदित्य मेहरा विला चले जाते हैं। दूसरी तरफ राजकुमारी सितारा ने एक भव्य यज्ञ का आयोजन किया था। शकीरा के साथ बेहद सारे शक्तिशाली शैतान उस यज्ञ में सम्मिलित हो गए थे, जिससे उस यज्ञ की शक्ति और भी बढ़ गई थी, जिससे वो यज्ञ जिस मकसद से रखा था वो जल्द ही साकार होने वाला था। शैतानों का पंडित तेजी से मंत्र उच्चारण कर रहा था। राजकुमारी सितारा, उसके साथ ही शकीरा और बाकी सारे शैतान उस यज्ञ को सफल करने के लिए अपनी शक्तियों का एक रक्षा कवच उस यज्ञ के आसपास बना देते हैं, जिससे उस यज्ञ में कोई बाधा न आए। उसी के साथ सभी ध्यान में चले गए थे। वही राजस्थान में जैसे ही ब्लैक आइलैंड पर बने काले पानी के तालाब के पास वाली खतरनाक गुफा में मंत्र उच्चारण स्टार्ट हुआ, साथ में जैसे जैसे उस यज्ञ की अग्नि बांध रही थी वैसे वैसे राजस्थान में प्रताप हवेली के पीछे बने हुए दिव्य भगवान शिव के मंदिर के बाहर बना हुआ रक्षा कवच धीरे धीरे फीका पड़ रहा था, जिस वजह से पूरे राजस्थान में का माहौल बदल गया था। राजस्थान में तूफान आया था, जोर जोर से हवाएं चलने लगी थी और साथ में तेज बारिश भी शुरू हो गई थी। राजस्थान के इतिहास में आज पहली की बार ऑफ सीजन में राजस्थान में तूफान उठा था और ऐसी बिना वक्त की तेज बारिश शुरू हो गई थी। राजस्थान में ऐसा लग रहा था जैसे प्रकृति अपना कोप दिखा रही है।
किसी को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि ऐसा अचानक क्या हुआ कि मौसम अचानक इतना बदल गया। राजस्थान का संपर्क आजू बाजू के राज्यों से टूट गया था। वही महादेव शिव के मंदिर के नीचे के तहखाने बाहर हो रही बारिश और बाहर उठा हुआ तूफान देखकर कोई खुश हो रहा था। उसे अच्छे से पता हो कि बाहर आखिर क्या हो रहा है, मौसम ने अचानक अपना रुख क्यों बदल दिया था। वो जोर जोर से हंस रहा था, उसकी उस हंसी की आवाज़ तेज बारिश में कहीं गुम हो गई थी। वो शख्स खुद से ही कहता है, मैं आ रहा हूँ अपना बदला लेने, और इस बार मुझे कोई हरा नहीं सकता, इस बार मेरी शक्तियाँ पहले से भी कहीं गुना बढ़ गई है। अब मुझे इस दुनिया पर राज करने से कोई नहीं रोक सकता। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर वो किसी राक्षस की बाती जोर जोर से हंसने लगा था, जिससे जमीन में दरार पड़ने लगी थी, जिसका एहसास पूरे राजस्थान को हो रहा था। किसी के कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था आज अचानक ऐसे क्या हुआ कि प्रकृति का रुख ही बदल गया। सब अपने अपने घर में डरे हुए बैठे थे। वही ऐसा ही कुछ हाल ब्लैक आइलैंड के बीचों बीच बने उस काले तालाब के अंदर का था। उसने भी तूफान उठा था, जिसका आभास अच्छे से उस तालाब के थोड़ी ही दूरी पर बनी हुई खतरनाक गुफा के अंदर के लोगों हो रहा था, जिससे उन सबके चेहरे पर एक मुस्कान थी। उसी के साथ उनके मंत्र उच्चारण और भी तेज हो गए थे, जिससे उस यज्ञ की अग्नि अपना रूप बदलने लगी थी। वही दूसरी तरफ राजस्थान में आई हुई आपदा का पता श्रेया और शिव को भी पता चल चुका था, और वो दोनों ऐसा क्यों हो रहा है ये भी जानते थे। श्रेया इस वक्त अपने रूम में अपनी आंखें बंद करके साधना में बैठी थी। उसके आसपास सात रंग की रोशनी फैली हुई थी। उसी के साथ उसके होंठ लगातार हिल रहे थे, जिस कारण उसके आसपास फैली हुई वो रोशनी धीरे धीरे अपना आकार बदल रही थी। जब वो सात रंग की रोशनी अपना रुद्र रूप धारण करती है तो श्रेया अपनी आंखें खोलकर उस रोशनी को राजस्थान की तरफ भेजती है। पलक झपकते ही रोशनी ने पूरे राजस्थान के आसमान को घेर लिया था। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड। आज का एपिसोड आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। कहानी में आगे क्या होने वाला है जानने के लिए सुनिए कहानी का अगला episode. Continue friends, thank you for watching episode 126 untitled chapter. अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि उसी के साथ उनके मंत्र उच्चारण और भी तेज हो गए थे, जिससे उस यज्ञ की अग्नि अपना रूप बदलने लगी थी। वही दूसरी तरफ राजस्थान में आई हुई आपदा का पता श्रेया और शिव को भी पता चल चुका था, और वो दोनों ऐसा क्यों हो रहा है ये भी जानते थे। श्रेया इस वक्त अपने रूम में अपनी आंखें बंद करके साधना में बैठी थी। उसके आसपास सात रंग की रोशनी फैली हुई थी। उसी के साथ उसके होंठ लगातार हिल रहे थे, जिस कारण उसके आसपास फैली हुई वो रोशनी धीरे धीरे अपना आकार बदल रही थी। जब वो सात रंग की रोशनी अपना रुद्र रूप धारण करती है तो श्रेया अपनी आंखें खोलकर उस रोशनी को राजस्थान की तरफ भेजती है।
पलक झपकते ही रोशनी ने पूरे राजस्थान के आसमान को घेर लिया था। अब आगे श्रेया ने सप्त रंग की रोशनी को राजस्थान की तरफ भेज दिया था, जो कि पलक झपकते ही पूरे राजस्थान को घेर लिया थी। उस रोशनी ने पूरे राजस्थान को कवर करते ही राजस्थान का मौसम बिल्कुल पहले की तरह हो जाता है। राजस्थान में उठा तूफान और बारिश रुक जाती है और चांद घंटे में राजस्थान फिर से पहले जैसे होता है। उसे देखकर अब कोई ये नहीं कह सकता था कि वहाँ अभी कुछ समय पहले इतना बड़ा तूफान आया था। वही प्रताप हवेली के पीछे वाले दिव्य मंदिर का सुरक्षा कवच अब पहले से ज्यादा बात गया था। अब कोई भी उस सुरक्षा कवच को भेद नहीं सकता था। वही राजस्थान का वातावरण फिर से पहले जैसे होने के कारण दूर ब्लैक आइलैंड पर जो यज्ञ चल रहा था, उसकी अग्नि जो वक्त के साथ बाढ़ रही थी, वो फिर से निर्मल हो गई थी, जिसे महसूस करके राजकुमारी सितारा और शकीरा के चेहरा गुस्से से लाल हो गया था। उनके यज्ञ में बाधा आ रही थी। उनका प्रयास सफल हो गया था, पर उनके लिए एक बात अच्छी थी कि उनका यज्ञ बंद नहीं हुआ। उन लोगों ने उसके पास अपनी शक्तियों से रक्षा कवच बनाया था, जिस वजह से उसमें कुछ भी नहीं हुआ था। बस कोई शक्ति थी जो उनको महाराज विकराल का पता नहीं लगने दे रही थी, जिसे वो दोनों झुंझल गए थे। पर फिर शैतानी के गुरु के उनको समझने के बाद दोनों ही पूरे मन से यज्ञ में शामिल होकर उसको पूरा करने में लग जाते हैं। दूसरी तरफ श्रेया अपनी शक्तियों से राजस्थान में उठ रहे तूफान को शांत करके सोने रूम से अपने सीक्रेट महल की तरफ चली गई थी। वही दूसरी तरफ शिव को भी राजस्थान में जो हो रहा था उसके बारे में सारी जानकारी थी, पर उसकी शक्तियां अभी तक उतनी नहीं थी कि वो कुछ कर पाए। पर जब उसको राजस्थान में उठ रहा तूफान रुक जाने का पता चलता है तो उसे पता चलता है ये सब किसी और ने नहीं बल्कि उसकी जान ने ही किया है। शिव इस वक्त मुंबई से बाहर एक सुंदर जगह पर एक बंद पड़ी फैक्ट्री के अंदर था। वो बाहर से तो बंद थी, पर अंदर से देखने से वो एक लग्जरियस अपार्टमेंट की तरह था। शिव ने उस बंद पड़ी फैक्ट्री के अंदर बेहद ही खूबसूरत और मॉडर्न अपार्टमेंट बनाया था, जिसकी सिक्योरिटी बेहद ही टाइट थी। कोई भी आसानी से उसमें एंटर नहीं कर सकता था। उसी अपार्टमेंट के एक रूम में शिव इस वक्त चेयर पर किसी राजा की तरफ बैठा था और उसके सामने एक आदमी था जिसे बेहद टॉर्चर किया था। वो इस वक्त अपने घुटनों के बल बैठा था। उसके बॉडी में जगह जगह पर जख्मों के निशान थे, जिसमें से कहीं में से खून निकल रहा था और कुछ का तो खून अब तक सूख भी गया था। उस आदमी की हालत बेहद ही खराब थी। शिव उसकी तरफ अपनी बाज जैसी नज़र से देखते हुए कहता है, शेखावत अभी तुम अपना मुंह नहीं खोलने वाले क्या? अभी चुप ही रहने का इरादा है? वैसे तुम्हारा वो बॉस तुमको कोई बचाना वाला नहीं है, तो तुम्हारे लिए अच्छा यही होगा कि जल्दी जल्दी अपना मुंह खोलो। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव का इतना ही कहना था कि उसके सामने अपना सर झुका कर बैठा वो आदमी यानी कि शेखावत अपना सर ऊपर करके शिव के आंखों में आंखें डालकर कहता है, तुमको क्या लगता है किंग, मुझे मौत से डर लगता है? वैसे भी जब मैंने इस दलदल में कदम रखा था तभी से मैंने अपनी मौत को गले लगाया था, तो तुम मुझे मौत की धमकी तो दो ही मत। वैसे भी तुम मुझे कितना भी टॉर्चर कर लो, मैं तुमको कुछ नहीं बताने वाला। मैं अपने मालिक से गद्दारी नहीं करने वाला।
उद्धरण चिन्ह डॉट। उसने इतना ही कहा था कि शिव के पास ही खड़ा नितिन शेखावत के मुंह पर घुसा जड़ देता है, जिससे शेखावत का चेहरा एक तरफ लुढ़क जाता है, उसके मुंह से खून बहने लगता है। नितिन उसकी तरफ देखकर अपनी कड़क आवाज में कहता गई, किंग के सामने अपनी नजरें हमेशा नीचे रखना, और तुमने क्या कहा, तुम अपने मालिक से गद्दारी नहीं कर सकते, ये बात किसी और के सामने कर करना, क्योंकि तुम्हारी फितरत ही गद्दारों वाली है। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर नितिन शेखावत पर घुसे की बारिश करने लगता है, जिससे पहले ही शेखावत की हालत काफी खराब थी, अब और भी खराब हो गई थी। पर शेखावत अपना मुंह खोलने को राजी ही नहीं था। शिव नितिन को रुकने का इशारा करता है और अपने पास ही खड़े राहुल को कुछ इशारा करता है, उसके ऐसे करते हैं। राहुल अपना मोबाइल निकालकर किसी को वीडियो कॉल कर देता है और वो कॉल सीधा शेखावत के सामने करता है। शेखावत जब अपने सामने वीडियो कॉल पर देख रहे इंसान को देखता है तो उसकी आंखों में घबराहट साफ दिखाई देती है। राहुल वीडियो कॉल कट करके फोन वापस अपनी जेब में रखकर शिव के पास जाके खड़ा हो जाता है। शेखावत अपने चेहरे पर डर और घबराहट लिए शिव की तरफ देखता है और उससे कहता है, ये तो गलत बात है किंग, तुम ऐसे फैमिली को बीच में नहीं ला सकते, उसमें मेरे बच्चे की क्या गलती जिसे तुमने गन पॉइंट पर रखा है। दुश्मनी तुम्हारी मेरे साथ है, न कि उस मासूम के साथ, उसने तेरा क्या बिगाड़ा है। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर शिव जोर जोर से हंसने लगता है और उसकी तरफ अपनी खतरनाक नजरों से देखते हुए तेज आवाज में कहता है, क्या कहा तुमने, शेखावत फैमिली को क्यों बीच में ला रहा हो, है ना? ये बात तुम्हारे मुंह से अच्छी नहीं लगती शेखावत। क्या तुम इतनी जल्दी भूल गए कि तुमने सबसे पहले फैमिली को बीच में लाया था? तुम्हारी वजह से आज मेरा भाई जैसा दोस्त जो कि मुझे मेरी फैमिली से भी ज़्यादा करीब था, वो आज हॉस्पिटल के बेड पर लेटा हुआ है, जो कि पिछले पाँच साल से कोमा है। और अब जब बात तुम्हारे अपने की आई तो तुम ये बोल रहे हो हाँ। उद्धरण चिन्ह डॉट। ये सब शिव ने इतनी खतरनाक तरीके से कहा था कि शेखावत को मानथे पसीने आने लगे। जो शेखावत इतने वक्त से मजबूत बना हुआ था, अब वो बेहद डरा हुआ था। उसे इस दुनिया में किसी से भी प्यारा नहीं था जितना अपने दस साल के बेटे से था, जिसे उसने सारी दुनिया से छुपा कर रखा था। आज तक उसके किसी भी दुश्मन को उसके बारे में पता नहीं था, पर शिव की बात कुछ और थी। वो अंडरवर्ल्ड का किंग था, उसे किसी के भी बारे में कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो उसके सामने चुटकियों में हाजिर होती थी। शेखावत आखिर में हार मानकर शिव को सच्चाई बताने के लिए राजी होता है। शेखावत एविल गैंग के लिए काम करता था। शेखावत उस गैंग के लीडर के सबसे करीब था, या यूं कहे उस गैंग का सबसे बड़ा पहिया शेखावत हो था। एविल गैंग का हाथ बेहद सारी गैर कानूनी कामों में होता है। पाँच साल पहले शिव ने उस गैंग को खत्म किया था, पर यह गैंग फिर से इंडिया में अपने पैर जमाने लगी थी और काफ़ी हद तक कामयाब भी हो गई थी।
इनका अब एक ही मकसद था, वो शिव से यानी कि किंग से बदला लेने का, क्योंकि उसने उनके गैंग को खत्म किया था और अब को इस गैंग का लीडर था, उसकी किंग की अलग ही दुश्मनी थी। आज शेखावत को जब पता चल कि शिव अपनी फैमिली के साथ मॉल में है तो उन लोगों ने आज शिव की फैमिली को होम करने का प्लान बनाया था और वो लोग कामयाब भी हो जाते अगर वक्त रहते शिव की पर्सनल सिक्योरिटी टीम जो कि छुपकर शिव और उसकी फैमिली को प्रोटेक्ट कर रही थी। उन उन्होंने वक्त रहते ही सब सबल लिया, पर जब शिव को इस बारे में पता चला तो उसका गुस्सा सातवें स्थान पर पहुंच गया, क्योंकि वो पिछले पाँच साल से शेखावत को ढूंढ रहा था, जिसके वजह से उसका दोस्त इस वक्त कोमा में है। उसका नाम सुनते ही उसके सामने पाँच साल का सारा दृश्य सामने दिखने लगा था, जिससे शिव का गुस्सा वक्त के साथ बढ़ ही रहा था। वक्त रहते श्रेया ने शिव का गुस्सा शांत किया, नहीं तो शिव को रुद्र रूप लेने से कोई नहीं रोक सकता था, क्योंकि शिव की शक्तियां अभी उसके कंट्रोल में नहीं थी। वही शेखावत शिव को बता है कि एविल गैंग का नया लीडर, जिसके बारे में खुद उसे कुछ नहीं पता है, उसने उसका चेहरा भी नहीं देखा है, क्योंकि वो हमेशा अपने चेहरे पर मास्क लगाया हुए हो उन सब के सामने आता है। उनको सबको ये तक नहीं पता को वो लड़का है या लड़की, क्योंकि वो हमेशा पूरा कवर होकर ही उन सब के सामने आता था। एविल गैंग का नया लीडर इंडिया में कुछ बड़ा करने वाला है, जिसके तौर पर उसको बेहद बड़ा अमाउंट मिला है। उसके रास्ते का सबसे बड़ा कांटा तुम हो और साथ में उसकी तुमसे पर्सनल दुश्मनी भी है, ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि उसकी आंखों में तुम्हारा नाम लेते ही तुमको जान से मारने की प्रबल इच्छा मैंने देखी है। तुम्हारे बारे में उसके पास हर एक छोटी से छोटी डिटेल है उसके पास, इसलिए अगर आज तुम मुझे मार भी देते हो तो मुझे कोई गम नहीं, क्योंकि उसके हाथों से तुम नहीं बचने वाले। वैसे सुना है तुम्हारी शादी है, तीन दिन बाद कुछ भी हो सकता है, जरा संभल कर। इतना कहकर वो जोर जोर से हंसने लगता है। उसकी बातें सुनकर शिव का माथा ठनक गया। वो अपनी चेयर से उठकर उसके पास जाकर उसका जबड़ा अपने हाथ में कसते हुए उससे कहता है, शेखावत तुमको बेहद हंसी आ रही है ना, तो तुम चिंता मत करो, तुमको बाद में हंसने का पूरा मौका मिलेगा। अब जल्दी से अपना मुंह खोलो। उद्धरण चिन्ह डॉट। शेखावत का शिव का अपना जबड़ा पकड़ने से तेज दर्द हुआ, जो उसके चेहरे से साफ पता चला रहा था। शिव के कहे गए शब्द सुनकर वो उसकी तरफ देखकर अपने आंखों से ही अपना जबड़ा छोड़ने की विनती करता है। शिव उसका जबड़ा कसकर दबाकर पकड़ता है। शेखावत को अपने जबड़े पर बेहद दर्द हो रहा था, फिर भी वो अपना मुंह खोलकर शिव से बोलता है, साफ साफ शब्दों में कहा जाए तो मुझे ज़्यादा कुछ नहीं पता है। हम सिर्फ उसके ऑर्डर पर काम करते हैं, वो किसी को भी भनक तक नहीं होने देता। मैं उस गैंग से सिर्फ तुम्हारी बर्बादी देखने के लिए जुड़ा हुआ हूँ, इसलिए मुझे उसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता। जितना पता है उतना तुमको बता चुका हूँ। अब तुम मेरे बेटे को छोड़ दो, उसको कुछ मत करना। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर शिव राहुल को कुछ इशारा करके उस रूम से चला जाता है। राहुल उसके इशारा अच्छे से समझ चुका था। राहुल अपनी बंदूक की सारी गोलियां शेखावत के ऊपर खाली करता है। शेखावत बेजान से नीचे पर जाता है।
आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड, आज का एपिसोड आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। कहानी में आगे क्या होने वाला है जानने के लिए सुनिए कहानी का अगला episode. Continue. Friends, thank you for watching.